नमस्कार आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत हैं आप देख रहे हैं टी ए नानूस का खास कारेक्रम सवाल जो आपका है और मैं हूँ आपके सांथ रुपेश ठाकूर विधान सभव चुनाओं के बाद लोग सभव चुनाओं में कुछी दिर रह गए हैं ऐसे में हम लगातार अलग-अलग विधान सभव और लोग सभव चेत्रों में जा रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं सांथ हीं नेता मंत्री विधायक और पत्याशों से आपकी मुला कात्तरवार हैं इसी बीच हम आप पहुंचे हैं रामपुर विधान सबस्षेत्र में और वरतमान में यहां से विधायक हैं फुल सी राठेजी आज हमारे साथ वही मेमान हैं सर आपका बहुत-बहुत सागत है सर राजनितिक चर्चब में आगे बढ़ेंगे उससे पहले संचेप में अपने बारे में हमारे दर्शकों को बताएं सर एकि मैं पहले जो अपना बड़ा भाई है पैतालीस साल से सरपंच था उसके बाद दो हजार में मेरे को बोला गया कि आप चुनाव लड़ो तो मैं बड बड़ा तो मैं बोला बड़े भाई को कि अद्ध्यक्ष बनाएगा तब मैं चुनाव लड़ूंगा जनपत का तो ठीक है बोले कि मैं बनाओंगा आपको उसके बाद में चुनाव लड़ा अच्छा बोड़ से हसिल के जनपत में अध्यक्ष बनगे 2000 में उसके बाद 2005 तक लड़ा जनपत अध्यक्ष था और में जनपत अध्यक्ष के बाद रेक्षिन होगा महला तुम्हें बोला यूदा महला हो गया क्या करूंग उसके बाद जेला पंचा चुना लड़ा जेला पंचा चुना में थैंist ऊद्ध को हरवाए गया एक अब की बात है यह दो हजार आठ नौ की बात है सर क्या आप सुरूर से सोचके रहे थे मुझे राजनिती में जाना कि ऐसे कुछ परिवेस्ट नहीं कोई नहीं सोचा था जी राजनिती के आने के लिए अपना जो बड़ा भाई है उनहीं का देन है वो बोल आज कराद से आप शुरुवात के अजनपर से सुरूरु कि अच्छा नहीं तो उस समय में और अभी में कितना अंतर देखते हैं अब आज बहुत अंतर हैं उस समय in है Oh जिला उसमें भी बहुत अंतर हैं कि अब की पढ़ाई उतना जादा नहीं हो पाया जितना होना चाथ ह इस बार आप जीत करा हैं, बहुत अंतर के वोर्ट्स आप जीते हैं, लगभग 22,000 से ज्यादा, जी और आपके जो विपक्ष में थे, वो विजेवी पार्टी के कददावार नेता थे, नंकी रामकमर जी, तो डर लग रहा था कि कही हार ना जाओं ऐसा कुछ? मुझे कोई डर नहीं था, जो अपने कार्य करता है, अपने मद्दातव, जो अपने समाज का और अन्य समाज का, जो सपोर्ट मिला मेरे को, मुझे कोई डर नहीं था, मैं तो पुरा जीत का ओ स्रेरे कर चर रहा था. जी, आपका विधारसवाच यह दी वासे बहुल-चेत्र हैं, तो जो नंकिराम कमार जीते पूरविधया का पूरुमंत्री भी रहे हैं, तो आपको क्या लागता है कि जितना काम करना चैनल सक है और लोग अपना आप्षां त्रास रहे है तो अभी होते काम कर हराऊ जरूर होगा अगर नहीं होगा तो मैं धन्य पर बेड़ जाओंगा अभी बीजेपी के सरकार है राज्य में और आप कॉंग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि अगर अपोजिशन के कोई विधायक है तो उनके छेत्र में कम काम देना या फिर जो काम समय में क्या क्या मुझे यहां से प्रोजेक्ट है यहां बनवाना है काम करवाना इसको लेकर आप अपने त्यार कर लिया हूँ इसमें तो मैं जो बिधान सवाव भी बज़ड सत्र चला उसमें भी मैं कोच्छन लगया था कि अपना जो कुर्बा जिले के लिए लिए पूर कि इतने इसको भवन भी ने है कि इतने इसको जरजर है इसके लिए भी मैं lesson किया था तो बेले हैं कि च्र में स्वास Mechan monkeys के अंदर हम लोग पूरा कर देंगे स्वास्टार की किया जाए तो इस रही चेटर में स्षी बहुत खराब26 चली पर अदी शुत बаменारे बूत इसे ब' अपना स्केथ के ही क्विए वे सब्सक्राइब, पहुत अब अब खराब भी है को कई जगए भी डाक्टर नहीं पहुंच पाई है EOS क्कूर 170 कहें पे सब्सक्राइब रपित हर्वहावा कियाता है। को बीस्गा banging याब इस पर की सिब्सक्राइब कि यह बात चलती है कि अगर सिक्षा बहतर मिल सके यहां के बच्चों को तो वही आगने वाला समय में भविश्चा को गड़ते हैं तो सिक्षा को चैतर में विकास को लेकर आपके पास क्यारूड मैफ है कि अगर हम देखे परसेंट को यहां जो सिक्षा कारता दर है वो 73 परसेंट है उसमें पूर्सों की तदाज ज्यादे महिलाओं की कम है तो जो बच्चे ड्रॉप कर दे रहे हैं जैसे कि अगर दस भी तक पाही कर रहे हैं उसके बाद उन लोग इसको ने जा पा रहे हैं तो ऐ लेघ सब्केम की अपने शेत्र में रामपूर विधान साम में दो खुल गया अपना रामपूर उम्रिलि जिए बहुत अभी ह्रीशा के शेत्रा में बहुत आगे बढ़ें के बाद्चे करका आपना शेयत्रा में कोई कालेंच नहीं था कोई हाइज समाज का हैं जो आन्य समाज का हैं इसके हम लोग दू बुटे हुए हैं दो तीन भाग में बटे हुए आदिवासी एक राथे समाज माझे समाज मजभार समाज पूरे सहो कि तो जितने विजली को लेकर भी हां समस्य है बहुत हैं सर तो क्या अभी जो आप बन गहें विधायक तो स्वकाने वार समय में घर घर तक बिजली पहुचाने में आप काम करें हैं । करश डू समय हम राष्ट्राबति जाते हैं कल गया था धोरा बारी नहीं तो वह बोले कि हम लोग के पास स्कंभा गिर गया था से और उटा के ले गया तो बहुत हैं तो बोले कि हम लोग learn 해요m जी, road infrastructure connectivity के लिए और पानी, दोनों महात तपूर है सर, तो क्या इस पर भी काम चलने, चलने के लिए आपके पास कुछ रोड मेफ है, क्योंकि अभी तक मुझे लगता है, जहां तक हम लोगे study किये हैं, अभी जो वालांचर में अभी जो अधिवासी लोग रहते हैं, वहां त ते ख़र्चा हो रहते हैं, तुकि अभी जो अभी तंडर होई है, अभी आपना गया था नल जजा ले अजना के बारे में अपना गुर्मा श्यांग ग्रामिड च्हेद रहे, वहां पानी के समस्या है, अपना बिबलता है, बिबलता का मोहला है, शिरुट वहां भी पानी क है कि यहां से बीधैयक तो इतने हैं किया बहुत है क्या बेहतर काम कर पाया इस चे Fastелен के लिए इतनी है असको अ सफ़ें इंखरम को यह पते हैं। कि आसे आ कि दिक हार का hardest मोत wavelength के बारे लिए एक यहां रोजगार की संभावन है बहुत अधिक है लेकिन यहां के जो युवा है उन्हें रोजगार ने मिल पा रहा है तो रोजगार दिलाने की दिस्ता में कुछ काम होगा कि रोजगार के लिए तो मैं उतना नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि रोजगार अपने छेत्रा में कोई है नहीं कोई फैक्टरी है नहीं तो टूरिस्ट को लेकर हो गया फिजो जैसे कहीं पर कुछ ऐसे उद्योग लगाने की बात हो जाए जहां पर वहां के आसपास के लोग अगर लगाने के लिए लगाएंगे तो पूरा अपने जो ग्राविड छेत्र के हैं वो दरदर भाटा को बीच में जैसे के बोलने सब्सक्राइब अगर उद्योग लगता है तो यहां जो खेती करने वाले लोग है तो उनकी जो जमीन है वो उन लोग ले लेंगे तो जो ख अधिवासी है पूरे अधिवासी बेल्ट है उतना नहीं कर पाएंगे क्योंकि जो जमीन लेगा जमी तो खरीद नहीं पाएंगे सर आप खिसान के बाद के हैं अभी ऐसे बहुत से छेत रहां जहां डबल फसल नहीं कर पारे किसान किसान कि समस्य के सिचाई की और बिजलिया प्रबंधन के क्योंकि अब ही जो खिसान है यहां तो नाहर पहुंच निपाते क्योंकि पाहडी एडिया है जो टीवेल की विसुविधा से अपना सिचाई कर पाएंगे तो इसमा कुछ काम होगा है चुब कि सर बहुत जरूरिया करे है कि सान किसानी कर रहे है तो वह द्रूफट ले चाहिए टीलधन के बाद है तो पनी जरूरी है लेकिन मैं इसके कोसेज करूंगा क्लिक्टर सहब से जो खरीज निया का पैसा है उसमें हर किसान को टुविल दिया जाए ताकि किसान अपना दो फसल ले सके जो कॉंग्रेस का पांच साल का समय था चासन के दौरां चाथिस गड़ में तो क्या लगते आपको कितना बेहतर से तरीके से काम कर पाए यह जो जनाह अभी महिडाव है जैसे के बिरोजगारी भत्त जेना नहीं इसमें की पाउंचने के बाह दो जंता को बताना चिए कि हम लोग यह काम के है काम को जो ABM मसीम है, उसमें मेरे ख्याल से कुछ खराबी होगा, अपने शेत्रा में, इतना सुनो चलता था ABM मसीम, दस-ग्यारा बज़े रात तक बोटिंग किये, कि यहां डिटर्निंग ऑफिसर रहते हैं, इसको बारे में कुछ बताया, इसके बारे में हम लोग सिकाइद भी किये थे, वहां से खुद मारे चुनाओ अधिकारी आए, और हम लोग बोले कि इसमें बोटिंग होना चाहिए, तो लोग खुद बैट कर बोटिंग करवाए, और जो अपने कारे करता है वो भी खुद बैट कर पोटिंग करवाए तो कॉर्भा में इस बार जैसे के भी कॉंग्रेस की है सांसाथ जोच्छना महन जी और इस बार बीजेपी अपना कदावर नेता सरोज पांडे को इस बार उतारी है मैदान में तो कितना टक्राव लगता है आ यहां के जनता कुछ लोगों से में बात किसर तो उन लोगा कहना के जोच्छना महन बहुत काम फिल्ड में रही है तुकि जब एक सांसा दर जे तो उसके अंडर में आठ विधान सभाए दो साल तो कुरोना लेके चले गाए और बहुत बड़ा छेतरा है इसमें क्या है कास के लिए उत्थान के लिए कुछ स्पेशल कारेकरम आपके दर चला जाएगा तकि जो स्टेट गवर्रमन की योजनाया उन तक पहुंच सके इसमें तो बहुत आपने जो अधिवासी बेल्टा है अधिवासी बेल्टा होने के नाते मैं सोचूंगा कि कलेक्टर से बोलू जैसे कि गर्मी में फिर ऐसे कुछ हो जाता है जब दर में यहां थी एक सांधि कलते हैं और कोई गौं में घुचते हैं तो गाउं को तबाह कर देते हैं कहीं कहीं जनहाने भी हुई है अपिर फजल को तो फसल को नुचान करते हैं तो इसको रोक थाम के लिए उनिभाक कि इसके लिए बियोश्य के लिए जी आपको क्या रखता है चाथिस ग्रव में इस बारा कि कितने सीट आने माली इस पर हम लोग तो बोले कि 11 के 11 सीट आएगा अज आपको सहीं रखता है क्योंकि विवर्तमान में कॉंग्रेस के पास सिर्फ दो ही है और नौ बिजय के बिजय सिर्फ जीते हम लोग अभी 11 के 11 सीट जीतेंगे वह 14 में न उसी जीते हम लोग 35 में कम से कम 11 तो जीतेंगे सर विजेपी सरकार में हैं आपको क्या रागता है जो वादे किये करके राया हैं सत्ता में तो वादे पूरे कर पाएंगे तो भी तरी करते हैं खाली जुड़ बोलते हैं 2008 में भी लोग चुड़ा प्राशार में घोस्टना किये थे हर आदिवासी परिवार को जर्शिगाय द को जिद लाने बहुत बड़ा हात रहा है आपको भी लगता ही नहीं इसमें तो हम लोग भी अभी घोस्टना पत्र किये हैं कांग्रेश के आठ हजार तीन सो तीन सो तैंतिस रूपिया सलाना एक लाक रूपिया अपना घोस्टना पत्र है पचीस गरंटी है इस बार जैसे क भी को टकर देने में सक्षम होगी हाँ पूरा मारे इस सवाय पूरा राहूल गांधी बनेंगे प्रधान मंत्री इदस साल प्रधान मंधिन नई नरेंद्रमणी का कैसे देखते है आप नहीं मोदी जी तुम माने खाली जूड बोलते हैं देखिए उधूग पतियों को इतन किसानी करते हैं ठीक है सर बहुत धन्मात आप हम से जुड़े जाते-जाते हमारे माध्धम से अपने श्यत्रिक जनता को संदेश देना चाहेंगे अब जनता को इस दूंगा माने जाते-जाते आप लोग का किस समय जोस्नों महंत को जीता है पंजा शाप को बोड़ दीजिए सविधान को माने बचाईए ये चुनाओ लोग तंत्रा का चुनाओ है अगर अभी मोदी जी बन जाते हैं तो सविधान पूरा बंद कर देंगे अरक्षण खतम कर देंगे तो आप सुन रहते हैं फूल सिंग राठे जी कू फिलहाल इस कारेक्रम में इतने ही अगले बार आप से फिर होगी मुलाकात नए कारेक्रम में नए महमान के साथ तब तक के लिए नमची दीजी नमस्कार